नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को फिर से एक बार स्वागत है मेरे चैनल पे। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं cross wall के बारे में। तो दोस्तों cross wall क्या है? Cross wall एक मॉडर्न बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी है। ओके, जहां पर जो वॉल्स हम लोग यूज कर रहे हैं ये क्या होता है, precast wall, precast load bearing wall होता है। Precast load bearing walls, precast मतलब हम लोग इसको कई फैक्ट्री पे बना लेते हैं और इसको हम लोग साइट पर लेकर आते हैं और वहां पर हम लोग प्लेस कर देते हैं। ओके, और ये है दोस्तों लोड बियरिंग वॉल, मतलब ये लोड बियर करता है। ओके, जितना भी आपका बीम होगा, फ्लोर होगा या रूफ होगा, इसका लोड ये कैरी करता है। नॉर्मली जो बिल्डिंग्स होता है, जो फ्रेम स्ट्रक्चर होता है, वहां पर क्या होता है कि ये मान लेते हैं रूफ। ओके, तो इसका खुद का सेल्फ वेट और इसके ऊपर जितना भी लोड आएगा ये रूफ होके जो बीम है बीम पे ट्रांसफर होता है। ओके, बीम से ये कॉलम्स पे ट्रांसफर होता है और कॉलम्स होके फुटिंग पे जाता है और फुटिंग से जमी पे ये लोड ट्रांसफर हो जाता है। ओके, तो नॉर्मली जो फ्रेम स्ट्रक्चर होता है इस तरीके से काम करता है। बट यहाँ पर देखिए जो वॉल्स है यही आपका लोड बियर करता है। जितना भी फ्लोर होगा, जितना रूफ होगा, जितना बीम होगा, उसका लोड ये ट्रांसफर करता है डायरेक्ट फाउंडेशन पे। ओके, नेक्स्ट है दोस्तों placed perpendicular to the lateral axis. तो इस टाइप की जो वॉल है इसको हम लोग लेटरल एक्सिस पे इसको हम लोग प्लेस करते हैं। तो इसको हम लोग अच्छे से समझते हैं क्या कह रहा है। ये मान लेते हैं मेरे पास एक बिल्डिंग की प्लान है। ओके, और यहाँ पर मान लेते हैं यहाँ पर मेरे पास और एक बिल्डिंग की प्लान है। तो यहाँ पर आपका दो एक्सिस आप देख सकते हैं इस तरीके से। ये क्या है दोस्तों, एक्स एक्सिस और ये है दोस्तों वाई एक्सिस। और यहाँ पर देखिए ये क्या है दोस्तों, एक्स एक्सिस और ये है दोस्तों वाई एक्सिस। ओके, अब फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये है इसका लेंथ और ये मान लेते हैं इसका विड्थ। ओके, और ये है दोस्तों इसका लेंथ और ये है दोस्तों इसका विड्थ। तो दोस्तों इस केस में देखिए जो एक्स एक्सिस है ये क्या है दोस्तों, ये है लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस और वाई एक्सिस क्या है दोस्तों, लेटरल एक्सिस। ये क्या है दोस्तों, लेटरल एक्सिस। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है दोस्तों लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस और यहाँ पर जो एक्स आप देख पा रहे हैं ये क्या है दोस्तों, लेटरल एक्सिस। ओके, आप समझ गए हैं लेटरल एक्सिस कौन सा है। अब दोस्तों किस तरीके से हम लोग cross wall को प्लेस करेंगे। ओके, तो दोस्तों देखिए जो cross wall है इसको हम लोग लेटरल एक्सिस बराबर प्लेस करेंगे। ओके, इस तरीके से हम लोग इनको प्लेस करेंगे। ओके, लेटरल एक्सिस बराबर इस तरीके से, बट इस तरीके से देखिए हम लोग इसको प्लेस नहीं करेंगे। ओके, तो लेटरल एक्सिस बराबर हम लोग को cross wall को प्लेस करना है। अगर इस प्लान की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर भी हम लोग लेटरल एक्सिस बराबर इस तरीके से cross wall को प्लेस करेंगे, क्योंकि ये है दोस्तों लेटरल एक्सिस, इस तरीके से हम लोग cross wall को प्लेस करेंगे। तो आप समझ गए हैं किस तरीके से हम लोग को cross wall को प्लेस करना है। ओके, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है दोस्तों लेटरल एक्सिस की परपेंडिकुलर डायरेक्शन पे हम लोग इसको प्लेस कर रहे हैं नब्बे डिग्री। ओके, परपेंडिकुलर हम लोग इसको प्लेस कर रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट है the floors, roofs and the beams are supported by the load bearing wall. जैसे कि मैंने बताया जितना भी आपका फ्लोर होगा, रूफ होगा या बीम होगा, उसका लोड कौन कैरी करेगा, जो लोड बियरिंग वॉल्स है प्रीकास्ट, ये आपका लोड बियर करेगा। अब फ्रेंड्स बात करते हैं features of cross wall construction के बारे में। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारा cross wall, एक cross wall है यहाँ पर, यहाँ पर इनको हम लोग सीरीज में प्लेस करते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, in cross wall construction the pre fabricated walls pre fabricated walls are placed in series as shown in figure. यहाँ पर आप देख सकते हैं सीरीज पे हम लोगों ने इसको प्लेस किया है। This load bearing walls transfer the structural loads safely to the foundation without need for concrete और स्टील फ्रेम। तो यहाँ पर कंक्रीट या स्टील की कोई फ्रेम नहीं चाहिए, यही जो वॉल है ये डायरेक्टली लोड को फाउंडेशन पे ट्रांसफर कर देता है। ओके, यही आपका लोड को फाउंडेशन पे ट्रांसफर कर देगा। तो दोस्तों देखिए they also act as shear wall thus preventing the building from lateral movement. तो दोस्तों हम लोगों ने शेयर वॉल्स के बारे में पढ़ा था, जो लिफ्ट होता है, लिफ्ट की वॉल हम लोगों ने देखा था, लिफ्ट ये मान लेते हैं लिफ्ट है, तो लिफ्ट की वॉल पे हम लोगों ने शेयर वॉल को यूज किया था। ओके, या फिर दोस्तों जो हाई राइज बिल्डिंग होता है वहां पर हम लोग अर्थक्वेक रेजिस्टेंस के लिए भी शेयर वॉल प्रोवाइड करते हैं। तो ये कुछ शेयर वॉल की तरह ही काम कर रहा है। ओके, अब दोस्तों देखिए यहाँ पर मैं फिर से एक्सिस को आपको समझा दे रहा हूँ। ओके, ये मान लेते हैं यहाँ पर हम लोग क्या प्लेस कर रहे हैं, ये क्या होगा, यहाँ पर हम लोग रूफ को प्लेस कर देंगे इस तरीके से। ओके, इस तरीके से हम लोग रूफ को प्लेस करेंगे। ये क्या है दोस्तों, रूफ। ओके, तो यहाँ पर आप एक्सिस देख लीजिए, ये मान लेते हैं क्या, ये है दोस्तों एक्स एक्सिस, ये मान लेते हैं वाई एक्सिस, और ये क्या होगा, जेड एक्सिस। ओके, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, वर्टिकल एक्सिस। ओके, यहाँ पर जो एक्स एक्सिस देख पा रहे हैं इसको हम लोग क्या कहेंगे, लेटरल एक्सिस। ये क्या होगा, लेटरल एक्सिस। ओके, और वाई एक्सिस जो है लॉन्गिट्यूडनल Longitudinal axis. Okay, तो यहाँ पर देख सकते हैं जो cross wall है इसको हम लोग लेटरल एक्सिस में हम लोग इसको प्लेस किया है, लेटरल एक्सिस बराबर हम लोग इसको प्लेस किया है। तो यहाँ से आप समझ गए हैं किस तरीके से हम लोगों को जो cross wall है ये प्लेस करना है। ओके, अब दोस्तों देखिए, cross wall construction is best suitable for buildings with maximum of five stories. Okay, मतलब फाइव स्टोरीज तक हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। Where all floors have the same plan, जहां पर जितना भी फ्लोर्स होगा उसका प्लान सेम होता है। जैसे कि आपका जो होता है हॉस्टल्स वगैरह होता है, वहां पर हम लोग इसको बड़े अच्छी तरीके से यूज कर सकते हैं। The figure below shows typical cross section wall arrangement. यहाँ पर आप क्रॉस सेक्शन वॉल अरेंजमेंट देख सकते हैं। ये है दोस्तों cross wall. ओके, ये क्या है दोस्तों, cross wall. दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या होगा, ये ये मान लेते हैं एक्स एक्सिस और ये मान लेते हैं यहाँ पर वाई एक्सिस। ओके, तो ये क्या है दोस्तों, लॉन्गी, यहाँ पर वाई एक्सिस क्या है, लेटरल एक्सिस, लेटरल एक्सिस। तो लेटरल एक्सिस बराबर हम लोग इन cross wall को प्लेस कर दिए हैं। ओके, और इनके बीच में स्पैन है, ये ये है दोस्तों स्पैन। ओके, यहाँ पर देखिए हम लोग ओपनिंग भी प्रोवाइड कर सकते हैं, जैसे कि विंडो, यहाँ पर हम लोगों ने ओपनिंग भी प्रोवाइड किया है। ओके, तो दोस्तों यहाँ पर जो cross wall देख पा रहे हैं ये है दोस्तों लोड बियरिंग वॉल। बट यहाँ पर जो आप वॉल देख पा रहे हैं, ये जो आप वॉल देख पा रहे हैं, ये वॉल जो देख पा रहे हैं, ये लोड बियर नहीं करता है। ओके, ये लोड बियरिंग वॉल नहीं है और ये भी लोड बियरिंग वॉल नहीं है। ओके, जो cross wall जिसको हम लोग लेटरल डायरेक्शन में प्रोवाइड कर रहे हैं यही आपका लोड बियर करता है। The intermediate floor span in between the load bearing walls provided sufficient lateral resistance. तो इस तरीके से हम लोगों को लोड बियरिंग वॉल के बीच में स्पैन रखना है कि जो लेटरल रेजिस्टेंस है ये सफिशिएंट प्रोवाइड कर पाए। If both the load bearing walls and the floors are precast members, then a series of boxes are formed. This type of construction is sometimes mentioned as box frame construction. तो क्या बोल रहा है देखिए, अगर यहाँ पर जो वॉल्स है ये तो प्रीकास्ट है और लोड बेयरिंग वॉल है, इसके साथ साथ अगर जो रूफ हम लोग यूज कर रहे हैं ये भी अगर प्रीकास्ट है तो हम लोगों को क्या लगता है देखने में, लगता है कि हम लोगों ने एक बॉक्स को लेकर बिठा दिया है। ओके, तो इसको हम लोग बॉक्स फ्रेम कंस्ट्रक्शन भी बोल सकते हैं।
नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं cross wall construction steps. इसका स्टेप्स क्या क्या होगा। पहला स्टेप्स है देखिए, precast elements are brought to the site. Okay, मतलब जो cross wall है या जो रूफ्स है इसको हम लोग फैक्ट्री पे बना के साइट पर लेकर आएंगे। ओके, फिर है दोस्तों the precast wall elements are placed both horizontally and vertically, they are grouted and connected as per the plan with the help of hidden joints and ties. Okay, तो पहले हम लोग क्या करेंगे, cross वॉल्स को लेकर आएंगे इस तरीके से, इस तरीके से हम लोग इसको प्लेस कर देंगे सीरीज पे लेटरल एक्सिस बराबर, और इसके बाद अगर रूफ है रूफ को हम लोग प्लेस कर लेंगे और इनके बीच में हम लोग हिडन जॉइंट बनाएंगे या हम लोग ग्राउट कर देंगे। ओके, नेक्स्ट है दोस्तों before completing the entire structure, entire structure complete होने से पहले हम लोग को mechanical and electrical installation work, finishing works and other miscellaneous works on the walls have to be completed. Okay, तो दोस्तों पूरा स्ट्रक्चर कंप्लीट होने से पहले हम लोग को मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, फिनिशिंग वर्क वगैरह हम लोग को कंप्लीट कर लेना है। नेक्स्ट है दोस्तों the cross wall can be connected by any of the following connection. कोई भी कनेक्शन से हम लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं। Wall to wall by horizontal joints, wall to wall by vertical joints, wall to the base foundation. Okay, अब दोस्तों जान लेते हैं benefits of cross wall construction. अगर हम लोग cross wall construction कर रहे हैं तो उसका कुछ बेनिफिट भी होगा। तो इसमें पहला है देखिए, cross wall construction develop a robust structure. तो रोबस्ट क्या होता है, मतलब एक स्ट्रॉन्ग एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर बनाता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है significant time and cost saving are gain through cross wall construction technique compare to the traditional construction techniques. Okay, तो दोस्तों जो ट्रेडिशनल कंस्ट्रक्शन टेक्निक्स है उससे कम समय में और कम खर्चे में हम लोग इसको बना सकते हैं। तो अभी आप लोगों ने देखा होगा कि कई जगह पे देखिए आप लोगों ने देखा होगा बहुत जल्दी एक बिल्डिंग तैयार किया गया है। ओके, तो इस तरीके की टेक्निक्स वहाँ पर यूज हो सकता है। ओके, नेक्स्ट है दोस्तों the structure guarantees greater security. Structure की सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा हाई होता है। नेक्स्ट है दोस्तों the maintenance cost of structure constructed by the cross wall method is less. Okay, इसका मेंटेनेंस भी कम होगा। Cross wall construction doesn't demand scaffolding. Okay, scaffolding क्या है आप लोगों को पता है, जब हम लोग कास्टिंग करते हैं तो स्कैफोल्डिंग करते हैं। ओके, ये स्टील का हो सकता है या बैम्बो का हो सकता है, स्कैफोल्डिंग करते हैं और वहाँ पर हम लोग कास्टिंग वगैरह करते हैं, बट यहाँ पर आपको कोई कास्टिंग करने की जरूरत नहीं है, तो यहाँ पर स्कैफोल्डिंग भी नहीं चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों the structure is monolithic with good air tightness. Okay, ये मोनोलिथिक स्ट्रक्चर होता है और एयर टाइटनेस बहुत ही अच्छा होता है। नेक्स्ट पॉइंट है the building constructed is structurally efficient that poses high fire and acoustic separation between the nearby rooms. Okay, ये स्ट्रक्चरली बहुत ही एफिशिएंट होता है और high fire and acoustic separation rooms के बीच में ये प्रोवाइड करता है। ओके, अब दोस्तों इसका कुछ ड्रॉबैक्स होगा, इसको हम लोग देख लेते हैं। पहला है दोस्तों difficulty in developing suitable plan. Plan develop करने में आपको डिफिकल्टी आ सकता है। नॉर्मली जो सिंपल टाइप की जो प्लान्स होता है इस तरीके की, ओके, जैसे कि आप देख सकते हैं जो हॉस्टल वगैरह होता है वहाँ पर इस तरीके की सिंपल प्लान होता है, वहाँ पर हम लोग इसको आसानी से यूज कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा मान लेते हैं कॉम्प्लिकेटेड कोई प्लान है, ओके, तो इस तरीके की प्लान पे यूज करना बहुत ही डिफिकल्ट है cross wall टेक्निक को। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है improper design and construction of connection affect the durability of structure. अगर हम लोग सही तरीके से डिजाइन नहीं कर पाए या कनेक्शन नहीं कर पाए तो ये स्ट्रक्चर की ड्यूरेबिलिटी को बहुत ज़्यादा घटा देता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है skill labour who are professionally experience for this work is necessary. तो दोस्तों इस काम को करने के लिए इस फील्ड पे बहुत ही ज़्यादा आपको प्रोफेशनल वर्कर्स चाहिए, ओके, तभी आप इसको बना पाएंगे। तो दोस्तों ये है कुछ drawbacks of cross wall construction. Okay, तो आशा करता हूँ आप लोग को समझ में आ गया है cross wall क्या होता है, क्यों हम लोग यूज करते हैं, इसका बेनिफिट क्या है, इसका ड्रॉबैक्स क्या है। तो दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।